हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू सिक्स फ्लिवर्स किचन आज हम बनाएंगे निम्बू का खट्टा मिठा हचार लीज हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइपॉन दबातीजिए ताकि हमारे हर वीडियो की निटिफिकेशन आपको मिल जाए निम्बू का खट्टा निम्बू में हम डालेंगे आधा किलो जीनी जितने निम्बू होते हैं उससे आधी जीनी और पचास ग्राम हम डालेंगे नमक इन्हें हम मिला कर दब कर एक जा दो दिन के लिए रख देंगे यह ची तरह से पाने चोड़ देगा और थोड़ा सा इसका छिलका गल्बी जाएगा तब हम आगे का इसका अचार बनाने का काम करेंगे हमें अपने निम्बू कर रखी हुए तिम देर हो गए हैं हमारे निम्बू थोड़ा गल गए हैं और इन पाने भी काफी छोड़ दिया है अब हमें अगे का पर सीजर करेंगे हमने ले लिए कड़ाही इसमें हम डालेंगे पचास ग्राम जीडा और इसे भूल लेंगे हमारा जीडा थोड़ा सा रोस्ट हो गया है अब हम इसमें डाल देंगे बीस ग्राम अजवायन 20 ग्राम काली मिल्च 20 ग्राम बड़ी इलाची 10 पंदरा हम डाल देंगे लॉंग इन सब कभी हम रोस्ट करेंगे ग्यास हम अपना लोग मीडियम रखेंगे अब हम अपना ग्यास प्लम कर देंगे और इसे थोड़ी ते भी लाते रहेंगे क्योंकि अभी हमारा कड़ा ही करम है अब हम इसे मिल्च आ लेंगे और इन्हें थंड़ा हमें देंगे हमारे मसाले थुड़ा थंड़े होगे हैं इन्हें हम ग्राइंड कर लेंगे इसी में हम डाल लेंगे टेबल स्कुन काला नमक 1 छमच राल मर्ज 1 फॉर्थ टीज्पून हम डाल लेंगे जिंजर पाउड़र Ňंसना, ग्सपाउड पाउड्र हमने अपने मसालों को मूटा मूटा ग्राइंग कर रही है अब हमने जो निम्बू रखे थे इसे हम कड़ाही में डाले के एक उबालाने पर कूप करेंगे हमें इसे बहुत ज्यादा बॉयल नहीं करना है बस दो तेन मिनट बॉयल आने के बाद एक दो मिनट ही पकाना है आप भिनाव वाले भी ये निम्बू का अचार बना सकते हो ये इसमें अब अब साप मसाले डाल के छोड़ दो पर उसमें फिर काफी टाइम लग जाता है अचार त्यार होने में इस तरह से अचार बॉयल करने से थोड़ा जंदी बन जाता है हारे निम्बू कोईल होने शुरू हो गए हैं अब हम इसमें मसाला डाल देंगे और अपना गैसम बन कर देंगे थोड़ा ठंडा होने पेहाने से एक कंटेलर में भरत कर रख लेंगे इसे आठ से दस दिन लगेंगे त्यार होने में खाने लाइक बनने में आप भी इसे ट्राइ कीजिए और अपने एक्स्पिरेंस हमारे साथ शेर कीजिए आप